मैं आपको वार्निंग दे रहा हूं क्योंकि जो आपने आरोप लगाए हैं एसडीएम के खिलाफ बहुत सीरियस है, राइट? यहाँ मजाक मत बनाइएगा सर, हम लोग ड्राइंग रूम में बैठे हैं क्या?
लॉर्डशिप की जो क्वेरी थी उसमें
फिर लॉर्डशिप छोड़िए, किसी भी सरकारी दफ्तर के ऊपर गंभीर आरोप लगाना इतनी आसानी से हम छोड़ेंगे नहीं, ना तो उस अफसर को ना लगाने वाले को। कोई एक आदमी गलत बोल रहा है, पाया जाता है कि एसडीएम ने सब फर्जी काम किया है तो उसको तो फिर बाहर का रास्ता दिखाना पड़ेगा, और अगर ये पता चला कि पिटिशनर ने गलत फर्जी आरोप लगाए तो इसको अंदर का रास्ता दिखाना पड़ेगा। तो या तो कोई बाहर जाएगा कोई अंदर जाएगा, दोनों में से तो एक बात होने वाली है। तो मैं आप लोगों से बार बार निवेदन करता हूँ, आप लोग ये जो भी मनगढ़ंत जवाब बनाते हो कोर्ट में, अगर उनके वो जवाब गलत पाए गए तो कौन फंसेगा? आप फंसोगे। उसके बाद भी आप लोग मानने को तैयार क्यों नहीं हो? क्योंकि आज तक फाइल करके नोटिस तो निकल जाएगा, और बाद में जो हैवी कॉस्ट लगने वाली उससे कैसे बचोगे?
झूठी पिटीशन Lordship. My uh, respectfully submission, Lordship. Uh,
आपने हमदस्त वारंट तामील करने के लिए एसएचओ नेपानगर पे वो निवेदन किया और हमदस्त वारंट ले गए। उसके बाद उसकी अभिस्वीकृति प्रोड्यूस नहीं की और फिर आप कभी भी न्यायालय में उपस्थित नहीं हुए। अदम पैरवी में मुकदमा खारिज हो चुका है। अदम पैरवी में खारिज हो जाने के बाद आपने ये पिटीशन लगाई है।
Lordship, my respectful submission is that this order sheet has been made after that this notice issued by this honorable court.
अच्छी बात है, एसडीओ भी बे एसडीओ भी बेईमान है, एसएचओ भी बेईमान है और मात्र आप ही ईमानदार हैं इस दुनिया में, यही कहना चाहते हैं।
Because Lordship, Lordship, kindly appreciate the order sheet itself, Lord- uh, Lordship, 19 जनवरी 2024 यहाँ पे जहाँ पे हमको हम हमदस्त दिया गया है तो कहीं भी हमने रिसीविंग नहीं लॉर्डशिप जब भी कोई जब भी कोई हमको लॉर्डशिप देता है
आपने आपने ऑर्डर मिस्टर काउंसिल ज्यादा अब ज्यादा ओवर स्मार्ट ना बनना, अब ज्यादा ओवर स्मार्ट ना बनना। अब आप मुझे ये बताइए कि आपने जो ऑर्डर शीट की कौन नकल लगाई है वो एनेक्शर क्या है?
लॉर्डशिप ये नेक्स्ट
उन्नीस एक दो हजार चौबीस।
चौबीस
अच्छी बात है। क्या आपने उस दिन ये किस दिन निकलवाई आपने ऑर्डर शीट? इतनी आसानी से तो नहीं छोड़ूंगा साहब, इंक्वायरी होके छोड़, फिर इंक्वायरी तो करवा के छोड़ूंगा।
Lord lordship lordship lordship
इसकी सर्टिफाइड कॉपी दीजिए, इस ऑर्डर शीट की सर्टिफाइड, नहीं नहीं आप दीजिए सर्टिफाइड कॉपी,
lordship ये सर्टिफाइड कॉपी जो है अ, ये हमने जो हैबियस
आपके पास होगी, दीजिए ना,
लॉर्डशिप ये सर्टिफाइड कॉपी हमने जब हैबियस कॉर्पस लगाई थी ऑनरेबल डीबी पे तब हमने लगाई थी और उस
कोई बात नहीं, उसकी सर्टिफाइड कॉपी दीजिए ना, उसमें लगी है।
उसकी सर्टिफाइड उसकी ये अ, उसकी जो ऑनलाइन सर्टिफाइड कॉपी है वो ये है ऑर्डर शीट की।
कब निकाली थी ये?
ये आपने कब निकाली थी?
लॉर्डशिप,
ये आपको मिली है पाँच तीन दो हज़ार चौबीस को, ठीक है?
लॉर्डशिप,
आपने क्या उस दिन जब भी अप्लाई किया था सारी ऑर्डर शीट्स के लिए अप्लाई किया था, तो सिर्फ इसी ऑर्डर शीट के लिए अप्लाई किया था? सोच समझ के बोलिएगा,
पूरी ऑर्डर शीट के लिए अप्लाई किया लॉर्डशिप।
पूरा सोच समझ के बोलिएगा, नहीं तो कंटेंट में यहाँ से भी भेजूंगा। यहाँ पे तफरी करने कोई नहीं आने दूंगा मैं किसी को। अब आप सोच समझ के बोलिए कि क्या आपने इन, आपने एक बड़ा गंभीर आरोप लगाया है SDM के यहाँ के खिलाफ, ये सारी ऑर्डर शीट्स उसने बाद में लिखी हैं नोटिस मिलने के, राइट?
राइट, राइट,
आप इस, इस एलिगेशन की सीरियसनेस समझते हैं?
लॉर्डशिप,
समझते हैं कि नहीं समझते हैं?
लॉर्डशिप समझते हैं क्योंकि इस पे साइन होना चाहिए इसके, अ,
सुन लीजिए, सुन लीजिए, आपके साइन से कोई कुछ नहीं होता।
तो हमदस्त देगा लॉर्डशिप तो वो लेगा कि नहीं रिसीव की रिसीव
मिस्टर, मिस्टर सुन लीजिए अच्छे से, मैं आपको वार्निंग दे रहा हूं क्योंकि जो आपने आरोप लगाए हैं SDM के खिलाफ बहुत सीरियस है, राइट? क्योंकि अगर सरकारी का फाइल के साथ छेड़खानी की जाती है और एंटी डेटेड ऑर्डर्स लिखे जाते हैं तो ऐसे SDM को शायद नौकरी पे रहने की आवश्यकता है कि नहीं है, ये हमें नहीं मालूम। ये तो गवर्नमेंट जानेगी कि भाई फर्जी काम करने वाले नौकरी में रखे जाने चाहिए कि नहीं। सीरियस मैटर है। अब आप ये बताइए कि आपने जो ये ऑर्डर शीट मिली थी आपको पाँच तीन दो हज़ार चौबीस की, आपने सारी ऑर्डर शीट्स मांगी थी कि मात्र यही ऑर्डर शीट मांगी थी?
लॉर्डशिप कंप्लीट
सोच समझ के पक्षकार से पूछ लीजिए, नहीं तो अगर पक्षकार ने बोल दिया कि ये इंस्ट्रक्शंस उसने आपको नहीं दिए थे तो कंटेम्प्ट नोटिस आप पे भी आ जाएगा।
लॉर्डशिप का इंस्ट्रक्शंस लेता हूँ।
आप लेके मुझे पाँच मिनट बाद बताइए कि क्या ये जो ऑर्डर शीट आपने सर्टिफाइड कॉपी लगाई है, इसकी एप्लीकेशन में आपने सारी ऑर्डर शीट्स मांगी थी कि मात्र इसी तारीख की ऑर्डर शीट मांगी,
लॉर्डशिप, लॉर्डशिप,
राइट? अगर आपने सारी ऑर्डर शीट्स मांगी हैं तो उसका असर दूसरा होगा, और अगर आपने मात्र इसी की ऑर्डर शीट मांगी है तो उसका असर दूसरा होगा।
लॉर्डशिप,
और ये सोच लीजिएगा वो सारा रिकॉर्ड होता है,
लॉर्डशिप,
उसके बाद आपके स्टेटमेंट के बाद हम आगे का आदेश पारित करेंगे।
लॉर्डशिप,
ठीक है मैडम, वो दे दीजिए।
सेम डेट का अगर होता तो ये ये भी nineteen one two thousand twenty four का ही है।
मैडम आप मुझे दे दीजिए, इनका स्टेटमेंट आने दीजिए।
लॉर्डशिप,
आप पाँच मिनट बाद सब पता करके बताइए मेरे को।
लॉर्डशिप।
जी सर।
Uh, my humble submission, Lordship, kindly appreciate page number 13, Lordship.
मेरे भाई, आपने सारी ऑर्डर शीट्स मांगी थी कि मात्र एक ऑर्डर शीट?
हाँ, लॉर्डशिप, मैं वही लॉर्डशिप, हमने 24/1/2024 को संपूर्ण इसमें लिखा हुआ है लॉर्डशिप, वही बता रहा था मैं।
अरे हाँ या ना बताओ ना। हाँ हाँ,
लॉर्डशिप में page number kindly appreciate page number 13 lordship, 13 P two P two इस पे लॉर्डशिप पेन से लिखा हुआ है, न्यायालय अनुविभागीय अधिकारी राजस्व प्रकरण क्रमांक लॉर्डशिप
page number one three. हाँ हाँ। पेज नंबर तेरह। ये तो कोई आपकी एप्लीकेशन है संतानवे की।
लॉर्डशिप लॉर्डशिप उसी पे जो अ, अ, क्योंकि लॉर्ड लॉर्डशिप काइंड न्यायालय अनुविभागीय अधिकारी राजस्व प्रकरण क्रमांक एक धारा संतानवे वर्ष 2023-24 के संपूर्ण प्रकरण की प्रमाणित प्रतिलिपि जारी।
हाँ। उसमें कैसे लिख सकते हो सर? वैसे कहाँ लिखा है? सर पेज नंबर अब सोलह। नहीं, कौन सा पेज बता रहे हो?
Sir annexure P two page number thirteen sir one three तेरह।
सर ये आप मेरे हिस्सा पास जो है वो आपकी धारा संतानवे की एप्लीकेशन है पेज नंबर तेरह पे ठीक
हाँ तो सर जो संतानवे की एप्लीकेशन उसी पे हाथ से लिखा हुआ है कि किस दिन जारी की गई है और क्या क्या जारी किया गया है।
कहाँ लिखा है सर?
लॉर्डशिप इन्होंने हाथ से लिखा है कि न्यायालय टॉप पे टॉप पे लॉर्डशिप
कहाँ लिखा है? कहाँ है?
page number thirteen P two पे
हाँ हाँ।
टॉप पे लिखा है लॉर्डशिप पेन से लिखा गया है न्यायालय अनुविभागीय ये चौबीस एक दो हजार चौबीस को संपूर्ण प्रकरण की कॉपी मांगी थी।
जे ये कब कब जारी हुआ था ये? ये कब जारी हुई थी?
ये जारी डेट ही है इस पे लिखा है लॉर्डशिप ये नकल जारी दिनांक चौबीस एक चौबीस चौबीस।
चौबीस एक दो हजार चौबीस।
लॉर्डशिप तो हमने इस तारीख को पूरी का मांगी थी।
जी सर। इसके बाद पुनश्चय का भी एक उन्नीस तारीख की है और सारी ऑर्डर शीट उसके बाद की पंद्रह दो चौबीस की है।
लॉर्डशिप
पर उसके बाद की ऑर्डर शीट आपने नहीं लगाई।
लॉर्डशिप
आप कभी भी न्यायालय गए एसडीओ के, एसडीएम के न्यायालय कभी भी गए,
लॉर्डशिप जब ये पंद्रह दो को गए
आप कभी भी एसडीएम के न्यायालय में गए, जो कि आपकी अनुपस्थिति लग रही है बार बार।
हाँ लॉर्डशिप पहले मैं इसको ये कर रहा कि इन्होंने पूरी मांगी थी लॉर्डशिप
अच्छी बात है, दे दिया ना, हो गया।
है ना?
अब आप ये बताइए,
जब ये पंद्रह दो के एडवोकेट साहब गए तो उन्होंने बोला अभी पुलिस से कोई हमको रिप्लाई नहीं आया।
आपका एफिडेविट है?
नहीं एफिडेविट नहीं।
मैं आप ही के खिलाफ कंटेम्प्ट नोटिस इशू करूंगा, आपका स्टेटमेंट रिकॉर्ड कर रहा हूं। यहाँ मजाक मत बनाइएगा सर। मैं आप लोगों को वार्निंग देता हूं कि साहब आप पक्षकार के बिहाफ के ऊपर झूठ बोल के अपने आप को मुसीबत में मत डालिए। जब आप कोई फैक्चुअल एस्पेक्ट पे बात करते हैं तो आप पक्षकार का एफिडेविट लगाइए, और आप लोग सुधरने को तैयार नहीं है। वकील साहब का एफिडेविट देना चाहते हैं या आप अपना एफिडेविट देना चाहते हैं, जो भी आप कहेंगे।
लॉर्डशिप मैं अब मैं, मैं तो गया नहीं नहीं मैं अपना
अपना एफिडेविट नहीं देंगे, आप अपने वकील साहब का एफिडेविट देंगे। वहां का
अब उनसे पूछना पड़ेगा लॉर्ड
पूछना पड़ेगा तो उनके बगैर, उनके पूछे बगैर आप ये क्यों बना रहे हैं, बता रहे हो आप हमारे को? हम लोग ड्राइंग रूम में बैठे हैं क्या?
लॉर्डशिप की जो क्वेरी थी उसमें आंसर कर रहा था।
फिर लॉर्डशिप छोड़िए, आप आंसर कर रहे हैं, आप बोलिएगा कि साहब मुझे इंस्ट्रक्शंस हैं, मैं एफिडेविट देना चाहता हूं।
ऐसे कोई इंस्ट्रक्शंस नहीं।
नहीं है इंस्ट्रक्शंस आपको, फिर फिर आप कहानी बना रहे हैं अपने मन से कि मेरा वकील गया था।
मैं आप लोगों को बार बार वार्न कर रहा हूं कि अगर कोई भी फैक्चुअल स्टेटमेंट गलत होता है, जिस आदमी ने वो फैक्चुअल स्टेटमेंट गलत किया है वो he is liable to be prosecuted for contempt. और आप अपने आप को इस कानून से ऊपर मानते हैं। किस आधार पे मानते हैं आप अपने आप को?
No lordship.
नहीं है। आप जानते हैं कि गलत बयानी करने पे आपके खिलाफ कंटेम्प्ट की कार्रवाई चल सकती है, पता है आपको, उसके बावजूद भी बेधड़क तौर पे आप लोग करते हो। ये मान लिया जाए कि आप लोग जानते बूझते हुए समझते हुए उसके कॉन्सिक्वेंसेस को ये गलत बयानी करते हो।
No lordship, I am sorry for that, but
Don't be, don't be sorry, I am giving a warning. आपको जो कहानी बनाना बनाइए, मैं लिख दूंगा ऑर्डर शीट पे। इंक्वायरी होगी, अगर आपकी कहानी झूठी निकली तो साहब फिर आपको रास्ता मालूम है कहाँ जाना है। आजकल बहुत लोग जा रहे हैं वहां पे। मैं तो आप ये मत कहना कि सब बिना बिना चेतावनी के आपने आदेश कर दिया। हम तो चेतावनी नहीं, आपको सलाह दे रहे हैं कि ये झूठी गलत बयानियां कोर्ट में अपनी कैरियर को दांव पे लगा के बंद कर दीजिए। अगर आप लोग उसकी उस सलाह को मानने को तैयार नहीं है तो कॉन्सिक्वेंसेस फेस करने के लिए तैयार हो जाइए।
नहीं agree with lordship.
Don't agree with me, don't agree with me sir, I am not searching for your agreement. अगर आपको मेरे से I agree लिखना है ना सर, तो मेहनत कीजिए, इधर आ जाइए, उसके बाद आपको I agree लिखने का अधिकार मिलेगा। वहां पे रह के I agree मत करिए मेरे साथ।
लॉर्डशिप एक प्रेयर है कि इसको विड्रॉ करने के
नहीं sir, I will dismiss it with cost.
Lordship.
आपने आपने एसडीओ के खिलाफ संगीन आरोप लगाए, आपने एक नई कहानी बनानी शुरू कर दी यहाँ पे। हम क्यों ऐसी चीजों को एनकरेज करें सर? एसडीओ ने जो भी किया वो सरकारी दस, दस, सरकारी कृत्य में किया है, और अगर वो सरकारी ऑर्डर शीट्स में हेर फेर कर रहा है तो is it not a serious matter?
Lordship पर हमदस्त देता तो वो वो रिसीव करता लॉर्डशिप।
आपका क्या? अबे सब चिंता मत कीजिए, वो सब रिकॉर्ड आएगा, चिंता मत कीजिए। मैं वार्निंग दे रहा हूं आपको, सच्चाइयां आपके पक्षकार को पता है, कृपया सोच समझ के बोलिए।
लॉर्डशिप
आपको क्या लगता है मैं रिकॉर्ड नहीं बुला सकता? कहाँ का केस है ये?
नेपा नगर लॉर्डशिप।
नेपा नगर का केस है, सोमवार को रिकॉर्ड आ जाएगा। मैं आपकी बात को गलत नहीं कह रहा हूं, मैं आपकी बात को एक पूर्व की चेतावनी जारी कर रहा हूं कि सोच समझ के बोलिएगा। अगर गलत पाया गया और आपकी पावती निकल आई वहां पे, तो कोई आपको बचा नहीं पाएगा सर।
लॉर्डशिप कोई पावती नहीं है लॉर्डशिप। हमें
आपने वहां से पक्षकार से पूछ लिया है?
वकील साहब से पूछा है लॉर्डशिप।
आपने पक्षकार से पूछा है?
नहीं, उससे कांटेक्ट नहीं हो,
आपके पक्षकार से आप लोग के कांटेक्ट नहीं होते हैं,
अभी रिसेंटली नहीं हो पाया।
रिसेंटली नहीं हो पाया।
लॉर्डशिप इसको
अभी रुक जाइए, रुक जाइए, अब आप, अब आप इसको एक्सपोज होने दीजिए केस को। आपके पक्षकार से पहली आखिरी बार कब मुलाकात हुई? आपके पक्षकार से आखिरी बार मुलाकात कब हुई सर?
सर इसको मैं विड्रॉ करना चाहता हूँ लॉर्डशिप।
नहीं सर प्लीज, किसी भी सरकारी दफ्तर के ऊपर गंभीर आरोप लगाना इतनी आसानी से हम छोड़ेंगे नहीं, ना तो उस अफसर को ना लगाने वाले को। कोई एक आदमी गलत बोल रहा है,
लॉर्डशिप जो हमें इंस्ट्रक्शंस दी
कोई बात नहीं है, वही तो पूछा आपसे, आपकी पक्षकार से आखिरी बार मुलाकात कब हुई, इतना ही पूछा आपसे।
लॉर्डशिप जब अ, मैंने अ, पहली पिटिशंस लगाई थी हेबियस कॉर्पस तब मुलाकात हुई थी उससे।
हम्म, तब मुलाकात हुई थी, तब उसने कभी कुछ बताया था?
लॉर्डशिप। उसी समय उसने ये सर्टिफाइड कॉपी
दी थी आप, उसने कभी बताया था कि वो उसके बाद गया कोर्ट?
उसके बाद कोई उसने अब अपडेट नहीं दिया सर लॉर्डशिप ने।
नहीं दिया। आपने पूछा कि भाई तुम उसके बाद कभी कोर्ट गए?
लॉर्डशिप पूछा था तो उस, उस मैंने पूछा कि जब पंद्रह दो का है तो उस पर क्या एक्शन हुआ तो बोले कोई कार्रवाई नहीं हुई वहाँ।
क्या क्या कभी कोर्ट गया क्या अभी पूछा? जैसे आप भी कहते हो ना आज नंबर लगा था कार्रवाई नहीं हुई, तो क्या इसका मतलब थोड़ा कि मुकदमे लगे नहीं था? वो कोर्ट गया कि नहीं गया पूछा?
मैंने ये पूछा लॉर्डशिप कि क्या उसकी कार्रवाई हुई।
कोर्ट गया कि नहीं गया ये पूछा?
लॉर्डशिप यही पूछेंगे कि जो तब जाके ही पता करेगा लॉर्डशिप की वो।
नहीं, आप मुझे वकालत मत सिखाइएगा, मुझे वकालत नहीं करनी।
लॉर्डशिप सिंपली विड्रॉ करना चाहता हूँ इसलिए विद
आपका कहना है कि ये ऑर्डर शीट जो है इसकी सर्टिफाइड कॉपी आपने वो डब्ल्यूपी में लगाई हुई है।
लॉर्डशिप इतनी ही लगाई हुई है और इसमें चौबीस एक को पूरी हमने मांगी थी ऑर्डर शीट।
आपने ये ऑर्डर शीट की सर्टिफाइड कॉपी आपके पास अभी है कि नहीं?
नहीं लॉर्डशिप वो हमने डब उस पर लगाई है लॉर्डशिप।
डब्ल्यूपी में लगाई है, अभी देख लेते हैं सर।
तो उस पर ही क्लियर लिखा है
नहीं अभी देख लेते, दो मिनट तो लगेंगे सर, उसमें क्या प्रॉब्लम है? उसमें भी सर्टिफाइड कॉपी नहीं लगाई, फोटो कॉपी लगाई हुई। हम्म,
सर्टिफाइड लगी लॉर्डशिप।
सर्टिफाइड लगी है।
लॉर्डशिप
जब मैं कह रहा हूँ कि सर्टिफाइड नहीं लगी है तो मैं कुछ कागज़ देख के ही कह रहा हूँ। चलो बुलाओ भाई, भाई four seven sixty twenty four, इसको लंच के बाद देखते हैं।
lordship withdraw कर सिंपली
अरे किसी के भी खिलाफ आरोप लगाना आराम से और फिर चले जाना, इतनी आसानी से नहीं होता सर। इतनी आसानी से तो मेरी कोर्ट में किसी के खिलाफ भी आरोप लगा दें और फिर चले जाएं, नहीं। और वो भी सरकारी काम में हेर फेर करने के आरोप, ऑर्डर शीट्स में हेर फेर करने के आरोप, पिटीशन पेश हो गई इसलिए सब फर्जी आदेश लिखी, आदेश पत्रिकाएं लिखी गई हैं, ऐसा आरोप आप लगा रहे हो।
क्योंकि हमने संपूर्ण मांगी थी बस इतना था।
कोई बात नहीं, अब मैं इंक्वायरी कर रहा हूँ ना।
अब कर रहा हूँ ना इंक्वायरी, क्या प्रॉब्लम क्या है? अगर उस पाया जाता है कि SDM ने सब फर्जी काम किया है तो उसको तो फिर बाहर का रास्ता दिखाना पड़ेगा। और अगर ये पता चला कि पिटिशनर ने गलत फर्जी आरोप लगाए तो इसको अंदर का रास्ता दिखाना पड़ेगा। तो या तो कोई बाहर जाएगा कोई अंदर जाएगा, दोनों में से तो एक बात होने वाली है।
My prayer, Lordship, to withdraw the petition, Lordship.
6097 oblique 2024. In compliance of order dated 23/2024, the State Council has produced the certified copy of the order sheets of the Court of SDM, uh, Nepanagar, District Burhanpur, uh, recorded in case number 1 oblique 2024. According to these order sheets, on 19/1/2024, a prayer was also made by the applic-, uh, petitioner that he may be granted Hamdast warrant so that the same can be executed as early as possible, and accordingly, a direction was also given on 19/1/24 to the effect that Hamdast warrant may be handed over to the petitioner. Thereafter, from order sheets dated 15 to 2024, 16 to 2024, it appears that the applicant did not appear. Since the life of the warrant had already ex-, uh, did not appear before the court, and even the acknowledgement of service of warrant to the SHO police station Nepanagar district Burhanpur was also not filed. Since the life of the warrant had expired, therefore on 16 to 2024, the SDM Nepanagar district Burhanpur dismissed the case for want of prosecution. It is submitted by counsel for the applicant that the order sheets, the subsequent order sheet dated 19/1/24, 15 to 2024 and 16 to 2024 were written subsequent to the issuance of this of the notice of this case. The aforesaid allegation made against the SDM Nepanagar district Burhanpur is a serious one, and accordingly this court was inclined to conduct an inquiry, and certain questions were put to the counsel for the petitioner. Although the counsel for petitioner tried to give self-imaginary answers, but he fairly conceded that those answers are not on the basis of the instructions given by the applicant. Well, stop. Later on, the counsel for the petitioner seeks permission of this court to withdraw this petition.
The petition is dismissed as withdrawn. However, a word of caution is issued that no one should make the unfounded allegations against the authorities, even to the extent of the, uh, unfounded allegations, even to the extent that the order sheets were written subsequently, uh, that the backdated order sheets were written subsequently. Although this petitioner, also this court was inclined to impose heavy cost for misadventurous act of the applicant, but looking to the controversy involved in the case, the, the cost is not being imposed. The petition is dismissed for one, dismissed as withdrawn.
बोले।
तो मैं आप लोगों से बार-बार निवेदन करता हूँ, आप लोग ये जो भी मनगढ़ंत जवाब बनाते हो कोर्ट में, अगर उनके वो जवाब गलत पाए गए तो कौन फंसेगा? आप फंसोगे। उसके बाद भी आप लोग मानने को तैयार क्यों नहीं हो? क्योंकि आज तक कंटेम्प्ट नोटिस इश्यू नहीं हुआ, इसीलिए तो आज शुरुआत करने के लिए मूड में थे हम। जब जब हम शुरुआत करने के मूड में आते आप लोग बैकआउट कर जाते हो। हम्म?
लॉर्डशिप आप
आपकी सुरक्षा के लिए ही मैं कहता हूं कि कोई भी फैक्चुअल आर्ग्यूमेंट आप बिना फाउंडेशन के मत करें।